महाराश्य सच्छ नीज में आप सब का स्वागत है तीस तावंबर दो हजार एकीज को डॉक्टर इर्शाद हमद अंसारी द्वारा मुम्रा कॉसा किस्मत कॉलिनी के नूर क्लेनिक में कोविट वैक्सिनेशन के कैम्प का आयोजित किया गया है वैक्सिनेशन के इस कैम्प को समाज सेवक हाशिम शेख के नेतरित्तों में आयोजित किया गया है यहाँ पर होने वाली वैक्सिनेशन के बारे में हम समाज सेवक हाशिम शेख से लेते हैं पूरी जान कर दो थिस तरह से जगा जगा रहे रहा है वेशे ही आज यहां पर नूर क्लीनिक में Kerry और आप की जानक नहीं किन ज़्यांगी आप तक लग शुकी है और योगरिया और असलाम वालेकूंट आपके नियुश के माधम से मैं मुम्रा के लोगों को बता दू के वाड़ नंबर 30 वी में हमारे एक कजीन की क्लिनिक हैं डॉक्टर इशाद एहमद अंसारी तो उन्होंने आज ही एक कैम्प रखा है जिसका हैंड़क हम लोगों ने लिया है मेरा भाई है और मैं हूँ इसमें कोविशिड वैक वैक्सिन आई हुए थी जिसमें अभी 55 वैक्सिन लग चुकी है और बाकी आप लोग आपके नियूस के मादम से दिखा सकते हैं कि बाकी अभी भी 15 से 20 लोग खड़े हैं और वहां भी कुछ पांथ-दस लोग बैठे हुए हैं जो वैक्सिन अभी 100 वैक्सिन हैं और अगर क कि बबते हुए हम लोगों को वैक्सिन लेना बहुत कमपर सरी है मैंने खुद को दो लिया है मेरे कोविट सेंटर से ही मैंने लिया है वैक्सिन सर कहीं नहीं यह देखा जा रहा है कि लोग वैक्सिन से पीशे भाग रहे हैं और ऐसे ऐसे बनाने वाले और बनाने वालों के लिए क्या संदिश देखिए अच्छी चीज नहीं है और आपके नियूस के माघंच बता दू के डाइगर चोकी में शायद मुझे ऐसा कुछ पता भी है उन्होंने अब उसके ऊपर कंप्लेंड किया है केस किया है नहीं किया हो मुझे तो नहीं पता है लेकिन वह नहीं बनाना चाहिए क्योंकि वह अपने फायदे के लिए वैक्सिन को लगाया जाता है और ऐसा मुझे अगर पता भी चलता है कि वह कहीं बनती है तो मैं उ पुथल पुथल मची हुई है ऐसी इस्तिथी में आने वाले डेल्टा वारियन्स को ले करके जनता से क्या अपिल करेंगे और किस तरह किनी सुरक्षा रखने के लिए देखिए जो तीसरी ये जो बिमारी आ रही है उसको देखते हुए अभी वैक्सीन जो है इस्टिकली किया है और बाकी तो उनके ओपर डिपेंड करता है अगर वह हम लोगों की सुनते है और लोगों की अगर सुनके करते है तो ठीक है और बाकी तो हमारे जो सीनियर लीडर लोग है उनकी बैठक में जो उनका बात रखेंगे उस हिसाब से उस अनुसार काम होगा